यहाँ पे यूनियन बैंक, इस पर नजर है हितेश पटेल जी की, पूछ रहे हैं खरीदना ठीक रहेगा या नहीं।
रनिंग ट्रेन में तो नहीं बैठना चाहिए, लेकिन अब आप देखेंगे तो धीरे धीरे और भी अपसाइड हो सकती है इसमें। तो ये बाई एट डिप्स का कैंडिडेट है। बाई का लेवल आपका है 94 से 95 के रेंज में पहला बाइंग रेंज बनता है। या अगर ट्रेड करने वाले जो हैं तो 94 के नीचे क्लोज हुआ तब तक, जब तक नहीं हुआ 94 के नीचे क्लोज तब तक मोमेंटम भी नहीं जाएगा जो मोमेंटम ट्रेड वाले हैं। और 90 या 89.5 के नीचे जब तक क्लोज नहीं हो तो इसका स्ट्रक्चर जो अभी बन रहा है पॉजिटिव वो भी खत्म नहीं। तो अभी तो यही कह सकता हूँ मैं कि थोड़ा हीट जनरेट हो गया है। हीट जनरेट होने का मतलब ये है कि जिसको भी ट्रेड करना चाहिए वो 94 ऑन क्लोजिंग बेसिस, 94 के नीचे क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस के साथ करना चाहिए, जो कि बुक कहता है। और जो पोजिशनल ट्रेडर्स हैं वो बाय एट डिप्स का रुख रख सकते हैं। कब तक रख सकते हैं? जब तक 89, 88 ये सब रेंज टूटता नहीं है, या to be on the safer side. हाँ, 88, 89 के नीचे तो छोड़ ही देना चाहिए।
जी, तो 88 89 तक ये बाय डिप्स का कैंडिडेट बना रहेगा। तो अगर आप हितेश जी खरीदना चाहते हैं तो उसका ध्यान रखिएगा। आपने ये तो नहीं बताया कि आप ट्रेड के हिसाब से खरीदना चाह रहे हैं या फिर निवेश के हिसाब से। तो अगर निवेश के हिसाब से है तो फिर 88-89 का ध्यान रखिए, और नहीं तो फिर ऊपर के लेवल्स जो शोमेश जी ने बताए आपको उन्हीं का ध्यान रखना पड़ेगा। तो चलिए, आज तो काफ़ी हम लोग थोड़ा सा ओवरशूट कर गए, जैसे मूविंग एवरेजेस को इंडेक्स या प्राइस ओवरशूट कर जाता है, आजकल हम भी ओवरशूट कर जा रहे हैं।
मैं भी पानी पी रहा हूँ।
<laughs> चलिए, अब आप ये तो नहीं कहेंगे कि राजीव जी इतनी बात करवाते हैं कि पानी पिला देते हैं।
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं। ये जो वक्त है सबके लिए है। एक बार बैठ गए तो फिर पता भी नहीं रहता। आपने अभी बोला नहीं हो तो मैं टाइम देखा भी नहीं।
खुद मुझे भी ध्यान नहीं था, वो तो मैं डेल्टा कॉर्प का चार्ट ही देख रहा था, तो मुझे पता ही नहीं चला कि अच्छा ये 1.5 घंटे से पार कब हम लोग निकल गए।